Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel technical Mantosh में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में बात करने वाले हैं कि सरकार के द्वारा सभी महिलाओं के लिए एक नई योजना को शुरू किया गया है। इस योजना के तहत सभी माताओं के खाते में सरकार द्वारा ग्यारह हज़ार रूपये सीधे बैंक खाते में दिए जा रहे हैं। अगर आप भी एक या दो बच्चों की मां हैं तो आप सरकार की इस योजना को अप्लाई करके सीधे ग्यारह हज़ार रुपये की राशि को प्राप्त कर सकते हैं। तो आपको इस योजना को अप्लाई करने से पहले पोर्टल पर सिटीजन रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो आप किस तरह से रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे, इस वीडियो में पूरी डिटेल्स के साथ जानकारी दी गई है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में या लैपटॉप में किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र को ओपन कर लेने के बाद आपको क्या करना है, आपको सर्च बार में टाइप कर देना है Pmmvy। आपको Pmmvy लिख लेने के बाद सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो फर्स्ट वाला लिंक देखने के लिए मिल रहा है, आपको इस वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। इस वाले लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने सरकार के द्वारा जारी जो नया पोर्टल है Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कितने जो लाभार्थियों को लाभ मिला है वो आप यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बेनिफिशियरी इनरोल्ड, मतलब अभी तक कितने अप्लाई कर चुके हैं, तो यहाँ पे 4.13 करोड़। उसके बाद जो जितने सारे को बेनिफिशियरी को जो लाभ मिला है वो भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, 3.59 करोड़ बेनिफिशियरी को यहाँ पे जो पैसा है वो मिल चुका है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे अभी तक कुल कितने राशि को बांटा गया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 16,068 करोड़ जो अमाउंट है वो अभी तक सभी लाभार्थियों को दिया गया है। तो आप भी अगर इस योजना के तहत ग्यारह हज़ार रुपये अपने खाते में लेना चाहते हैं तो आपको जल्द से इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो चलिए रजिस्ट्रेशन को किस तरह से करना है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ऊपर चले आना है। ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है सिटीजन लॉगिन। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपसे आपका मोबाइल नंबर को मांगा जाएगा, तो आपका मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल करना और उसको वेरीफाई कर लेना है। मोबाइल नंबर को फिल करने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा, जहाँ पे आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चला जाएगा। आपको उस वाले ओटीपी को इस वाले बॉक्स पे फिल कर देना। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो ओटीपी है वो आ चुका है और उसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड है इस वाले कैप्चा कोड को इस वाले बॉक्स पे फिल करना और उसके बाद वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ओटीपी और कैप्चा दोनों को फिल करने के बाद वैलिडेट पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पे प्रोसेसिंग होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपका जो सिटीजन रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आप जो प्रोफाइल में है वो प्रोफाइल में आप सक्सेसफुली लॉगिन कर चुके हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपका जो प्रोफाइल है वो देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ से आप अपना जो Pmmvy का जो एप्लीकेशन है उसको आसानी से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको ऊपर में थ्री लाइन देखने के लिए मिल जा रहा है, ये थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है डाटा एंट्री। आपको क्या करना है, ये डाटा एंट्री पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन। आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पंजीकरण फॉर्म है, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरह का फॉर्म आपको देखने के लिए मिल जाएगा जिसको आपको सही सही से फिल करना है। तो यहाँ पे फॉर्म को किस तरह से फिल करना है, किस तरह से इसको अप्लाई करना है, इसकी जानकारी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरे डिटेल्स के साथ बतला दूंगा। तो फ्रेंड्स, आप भी सरकार के द्वारा जारी इस एप्लीकेशन को अगर ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आप आसानी से कर सकते हैं। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया। अगर मैं वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मैं वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नहीं आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you.